नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Info Plug में आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल पर आपको मिलती है आयुर्वेदिक की जानकारी, घरेलू उपचार चाहे वह त्वचा से संबंधित हो या फिर स्वास्थ्य। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तैलीय त्वचा की सही देखभाल के बारे में। तैलीय त्वचा की समस्या बहुत सामान्य है और इसका सही उपचार घरेलू नुस्खों में ही मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, फेस वॉश के उपयोग का तरीका। अच्छे फेस वॉश का चयन करें जो त्वचा के लिए सही हो। इस्तेमाल करते समय हल्के हाथों से मसाज करें और ध्यान दें कि वॉश करते समय गर्म पानी का उपयोग न करें। नंबर दो, नींबू का रस। नींबू का रस त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद है। इसे रोजाना चेहरे पर लगाएं और 15 से 20 मिनट बाद धो लें। यह त्वचा के तेल को कम करता है और चमकदार बनाए रखता है। नंबर तीन, मलाई और हल्दी का मिश्रण। मलाई में विटामिन ई होता है जो त्वचा को मोटापा और चिकनाहट प्रदान करता है, जबकि हल्दी के एंटीबैक्टीरियल गुण त्वचा को स्वस्थ रखते हैं। इसे रोजाना चेहरे पर लगाएं और 15 से 20 मिनट बाद धो लें। नंबर चार, गुलाब जल। गुलाब जल त्वचा के लिए एक प्राकृतिक टोनर के रूप में काम करता है। इसे रोजाना चेहरे पर लगाएं या फिर स्प्रे के रूप में इस्तेमाल करें। नंबर पाँच, आहार में परिवर्तन। त्वचा की सेहत के लिए सही आहार महत्वपूर्ण है। तेल और मिठाई वाले खाने को कम करें और प्रोटीन, फल और सब्जियों का अधिक सेवन करें। नंबर छह, दही का जादू। दही एक प्राकृतिक क्लींजर है जो अतिरिक्त तेल को हटाता है और त्वचा को ठंडा रखता है। दही एक प्राकृतिक क्लींजर है जो अतिरिक्त तेल को हटाता है और त्वचा को ठंडा रखता है। दही में मौजूद लैक्टिक एसिड त्वचा को प्रदान करता है और मृत त्वचा कोशिकाओं को हटाने में मदद करता है। नंबर सात, मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक।
मुल्तानी मिट्टी एक प्राकृतिक तेल सोखने वाली चीज है जो त्वचा को साफ और चमकदार बनाती है। गुलाब जल या दही के साथ मुल्तानी मिट्टी का पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाएं और सूखने के बाद धो लें। मुल्तानी मिट्टी में मौजूद मिनरल्स मिनरल्स त्वचा को पोषण देते हैं और अतिरिक्त तेल को सोखने में मदद करते हैं। तैलीय त्वचा की देखभाल में स्वाभाविक उपचार कारगर हो सकते हैं और घरेलू नुस्खे इसमें मददगार साबित हो सकते हैं। इन घरेलू उपायों को नियमित रूप से अपनाकर आप अपनी तैलीय त्वचा की देखभाल कर सकते हैं। कंक्लूड इस वीडियो में हमने तैलीय त्वचा की देखभाल के कुछ आसान और प्रभावी घरेलू उपायों के बारे में बात की है। ये उपाय आपकी त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाने में मदद करेंगे।